हेलो बच्चों, क्या हालचाल, कैसी चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं IIT JEE 2007 का Paper 2। Paper 1 हमने ऑलरेडी सॉल्व कर रखा है, Paper 2 आज हम single correct type question solve करने वाले हैं। तो चलो देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन अपने सामने। गिवन है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, बोला है लेट ओ पी क्यू, ये तीन पॉइंट्स है अपने पास ओ पी क्यू, एंड ये ट्रायंगल बना रहा है। ठीक है भाई, जो बोल रहा है वो कर देते हैं, ज़्यादा क्यों दिमाग लगाएं अपना। ओ पी क्यू, ओ का मतलब ओरिजिन दिया है उन्होंने, पी का मतलब गिवन है three comma four and then Q का मतलब है सिक्स कॉमा जीरो। अब आगे पढ़ते हैं। There is a point R inside the triangle O P Q, ठीक है, आर कोई भी पॉइंट है inside the triangle, such that the area of triangle O P R, O P R, P Q R, P Q R, ये वाला triangle, and then O R Q, O Q R, ये वाला ट्राइंगल, इन तीनों ट्राइंगल का एरिया इक्वल है। तो बोला है फिर आर का कोऑर्डिनेट क्या होगा। यार ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। आर जो होता है ना वो सेंट्रॉइड होता है, centroid divides triangle in three equal areas. इसका मतलब वो डायरेक्टली सेंट्रॉइड का कोऑर्डिनेट पूछा है, तो अब क्या ही बोले। Three plus six nine plus zero nine, nine by three three, four plus zero plus zero four by three, three comma four by three answer होने वाला है। बस बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो अब तुम्हें, तुम्हें क्वेश्चन आएगा दिमाग में कि सर इतना आसान क्वेश्चन आता तो पहले तो अभी सॉल्व क्यों कर रहे हैं, फालतू का टाइम वेस्ट हो रहा है। टाइम वेस्ट नहीं हो रहा है यार, जेईई मेंस तुम जाके देखो, जेईई मेंस डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, direct same to same question JEE mains में ऑलरेडी आ चुका है। पुराने जेईई के paper सॉल्व करने से ये फायदा होता है कि जो भी JEE Advanced में पुराने सिंगल करेक्ट क्वेश्चन आए हुए थे वो अभी के जेईई मेंस में डायरेक्ट आ जाते हैं, direct without any change in the data, कोई डेटा में चेंज किए बिना क्वेश्चन आ जाएगा डायरेक्ट। ठीक है, तो चलो, तो हमेशा कुछ ना कुछ सीखने को तो मिलता है, ऐसा कभी नहीं सोचना है कि यार सीखने को कुछ नहीं मिल रहा है, सीखने को बहुत कुछ मिल रहा है। देखो Complex Number का क्वेश्चन है, mod z is equal to one, z की वैल्यू प्लस माइनस वन नहीं है, मतलब कोई रैंडम कोई तो Complex Number है जिसका मैग्नीट्यूड वन है। Then all the value of z on this lies on, इसका लोकस निकालना है मुझे, where x plus iota y, x plus iota y, जिसका लोकस निकालना होता है उसको एक्स प्लस आयोटा वाई मान लिया, is z upon one minus z square.
अच्छा तो यार अपने पास दो ऑप्शन है, या तो z को कुछ अल्फा प्लस आयोटा बीटा मान ले एंड गिवन है कि alpha square plus beta square one है, या तो उससे चले, या फिर बहुत सिंपल सा तरीका बताता हूं मैं। Since mod z is one then we can say z is same as e की power iota theta only. Euler's form z is equal to r into e की पावर आयोटा थीटा होता है। सिंस r की वैल्यू वन है तो z is equal to e की पावर आयोटा थीटा होगा। वेरिएबल क्या है, थीटा, थीटा चेंज हो रहा है। X की वैल्यू मैं थीटा के टर्म में निकाल लूंगा, y की वैल्यू मैं थीटा के टर्म में निकाल लूंगा, देन थीटा को एलिमिनेट कर दूंगा, अपने आप x y में एक लोकस आ जाएगा। समझ में आ रहा है? अब मैं इसको पुट करता हूं तो ये आ जाएगा e की power iota theta divide by one minus e की पावर आयोटा थीटा का होल स्क्वायर इज ई की power two iota theta, right. अब मैं क्या करता हूँ, e की पावर आयोटा थीटा, थीटा से डिवाइड कर देता हूँ न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को, तो e की power iota theta upon e की पावर आयोटा थीटा वन हो जाएगा, वन अपॉन e की पावर आयोटा थीटा e की पावर माइनस आयोटा थीटा हो जाएगा, e की power iota two theta upon e की पावर आयोटा थीटा बच जाएगा e की पावर आयोटा थीटा। यहां से कुछ तुम्हें देखने को मिला, e की power iota theta is same as c plus iota sine theta. अच्छा, e की power minus iota theta is same as cos theta minus iota sine theta. अगर मैं दोनों को सब्ट्रैक्ट करता हूं, ये तो क्या डायरेक्टली दिख रहा है, टू आयोटा साइन थीटा आ जाएगा। सो यहां से तुम्हारे पास ये आएगा one upon two sine theta overall multiplied by iota. इसको मैं आयोटा से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दूं तो ये बन जाएगा iota upon minus two sine theta. Since theta is a real number तो one upon two sine theta तो कुछ तो एक रियल नंबर आएगा, तो ये के आयोटा आ गया। इसका मतलब x plus iota y is same as k iota. Nice. तो x की वैल्यू क्या होगी, जीरो, एंड y की वैल्यू क्या होगी, k। X की वैल्यू जीरो, इसका मतलब y एक्सिस पे प्योरली इमेजिनरी नंबर है, प्योरली इमेजिनरी नंबर है, तो then z lies on y axis. बहुत सिंपल। अगला सवाल बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन Probability का। लेट ई कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है, डिनोट द कॉम्प्लीमेंट, इन्होंने बता भी दिया। अब तुम्हें लगेगा फिर से ये मैं बोल रहा हूँ ना, ये क्वेश्चन भी जेईई मेंस में ऑलरेडी आ गया। Then E F G be pair wise independent, मतलब pair wise independent event with P of G greater than zero. Then एक और चीज बोला है कि ई एफ जी का इंटरसेक्शन जीरो है, देन ये हमें निकालना है। ऐसा कुछ रैंडम निकालना हो तो वेन डायग्राम बनाना होता है, तो वेन डायग्राम बनाना शुरू कर दिया।
वेन डायग्राम बनाते टाइम हम जनरल नहीं बनाएँगे, क्यों? क्योंकि इन्होंने पहले ही बोल दिया ई एफ जी में इंटरसेक्शन कुछ नहीं है, फाइव। मतलब अगर लेट से ये ई है, ये एफ है, तो ये जी होगा, ठीक है, ऐसे कर देते ई एफ जी। दो दो में इंटरसेक्शन हो सकता है लेकिन तीनों का इंटरसेक्शन कुछ नहीं है, तो हमने वेन डायग्राम प्रॉपर बना लिया। ओके नाइस। अब आगे जो बोला है E F G be pair wise independent. Pair wise independent का मतलब ई का इंटरसेक्शन एफ के साथ लोगे तो ये आएगा P E into P F. F का इंटरसेक्शन अगर जी के साथ ले तो ये आएगा P F into P G. Then अगर मैं ई का इंटरसेक्शन जी के साथ लेता हूं तो ये आएगा P into P G, right. इसका मतलब होता है पेयर वाइज इंडिपेंडेंट है कि कोई भी दो पेयर, मतलब कोई भी दो को उठाओ वो हमेशा इंडिपेंडेंट होंगे। देन जो पूछा गया है उसको लिख लेते हैं। बोला है find P E complement intersection F complement divide by G. अब तुम ध्यान से देखो, इसका मतलब ये होता है कि भाई नीचे पी ऑफ जी लिख दो, क्या Probability है ऊपर वाला होगा गिवन डेट जी हो चुका है। अगर जी हो चुका है दिस मीन्स अब मुझे और कहीं देखने की जरूरत नहीं है। मैं कहाँ देखूँगा, सिर्फ जी के अंदर देखूँगा, क्योंकि जी हो चुका है। इन्होंने पहले ही बता दिया कि भाई जी हो गया है, अब बताओ क्या होने वाला है वो सब। तो अगर जी हो चुका है तो मैं सिर्फ और सिर्फ जी के अंदर देखने वाला हूं। मैंने रेड Circle कर दिया है, ये जी है, इसके अंदर देखो, बाहर देखने की जरूरत नहीं है। अब बताओ जी के अंदर ये होने का क्या चांस है, जी के अंदर ये जो ऊपर वाला है ना, ये होने का क्या चांस है। पहली बात ये सोचो क्या है, ई का कॉम्प्लीमेंट मतलब ई के बाहर है ना, ई के बाहर एंड एफ के बाहर, ई के बाहर होना चाहिए एंड एफ के बाहर होना चाहिए, दोनों के बाहर होना चाहिए। तो ये वाला पोर्शन ऐसा है जो ई के भी बाहर है, एफ के भी बाहर है, ये दोनों का इंटरसेक्शन है। E complement intersection F complement, ये वाला रीजन है जो मैं तुम्हें ये दिखा रहा हूं। तो इसका होने का Probability इज, ऊपर मैं क्या लिखने वाला हूं, इसी का Probability. ये जो शेडेड पोर्शन है उसका Probability लिखने के लिए मैं क्या बोलूंगा, जी के Probability में से ई इंटरसेक्शन जी का Probability माइनस कर दो। ई इंटरसेक्शन जी मतलब ये वाला पार्ट। ऐसे ही एफ इंटरसेक्शन जी का Probability भी माइनस कर दो। एफ इंटरसेक्शन जी मतलब ये वाला पार्ट, ये दोनों हटा देंगे जी के Probability में से, अपने आप ये शेडेड रीजन आ जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे यूज होने वाला है ये ऊपर जो हमने लिखा है। बताओ पी जी को पी जी ही रहने दिया, पी ई इंटरसेक्शन जी को can I write P E into P G, P F intersection G को can I write P F into P G divided by P G. क्या तुम्हें दिख रहा है न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर हर जगह से P G is getting cancelled out? तो तुम्हारे पास क्या आ रहा है, ये 1 minus P E minus P F, ये हो गया तुम्हारा फाइनल आंसर। अब देख लो चारों ऑप्शन में से 1 माइनस पी, अगर मैं ई कॉम्प्लीमेंट के फॉर्म में लिखूँ तो this is same as P E complement minus P F, ऐसा कोई आंसर है P E complement minus P F. C option मुझे डायरेक्टली वही दिख रहा है। अगर एफ कॉम्प्लीमेंट के फॉर्म में लिखता तो 1 माइनस पी एफ कॉम्प्लीमेंट, तो P F complement minus P E आता, P F complement minus P E, ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है। Hence option number C right है अपना। आई होप तुम्हें समझ में आया होगा। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन, अब ये यार तो डायरेक्टली डिफरेंशिएशन के बारे में पूछ लिया है, तो यहाँ पे बच्चे क्या कर सकते हैं, अगर लेट से तुम्हें अगर डायरेक्टली दिमाग में नहीं आता ना, तुम you can assume a function y is equal to कुछ भी अज्यूम कर लो, लेट से एक्स क्यूब अज्यूम कर लो, एंड देन सारे ऑप्शन से अप्लाई करके देख लो कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है, ठीक है। अभी तो मैं प्रॉपर मेथड से जाऊंगा। D two x upon d y square, d two x upon d y square is same as d by d y of d x by d y, है ना, d by d y of d x by d y. अच्छा, मुझे answer d y by d x, d y by d x, d y by d x में चाहिए, तो d x by d y नहीं चाहिए। तो can I write, can I write d by d y into d y by d x पे पावर माइनस वन। अच्छा अच्छा, ये d y by d x के फॉर्म में है, तो यहाँ डी बाई डी वाई नहीं चलेगा, तो can I write d by d x into d y by d x पे पावर माइनस वन, एंड यहाँ डी वाई आना चाहिए था, तो डी एक्स हमने लिखा है तो d x by d y कर दिया, यहाँ से डी एक्स, यहाँ से डी एक्स, ये डी वाई, ठीक है, ओके। अब मैं क्या इसका डिफरेंशिएशन कर सकता हूँ, d by d x of d y by d x की पावर माइनस वन, यस, क्या लगेगा, chain rule, minus one into d y by d x पे power minus two multiplied by d y by d x का differentiation d two y by d x square multiplied by d x by d y. D x by d y तो मुझे चाहिए नहीं, तो इसको मैं लिख सकता हूँ d y by d x पे power minus one. Okay, so can we see ये आ गया हमारे पास minus of d two y by d x square multiplied by d y by d x पे पावर माइनस थ्री। कौन सा ऑप्शन है जल्दी चेक करो, डी ऑप्शन मुझे दिख रहा है, D option minus of d two y by d x square into d y by d x power minus three. So बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बस डिफरेंशिएट करने आना चाहिए तुम्हें, हो जाएगा।
अगला सवाल कैलकुलस का फिर से बोला है ये डिफरेंशियल इक्वेशन है, बताओ फैमिली ऑफ Circle क्या है। फिक्स्ड रेडियस है, वेरिएबल रेडियस है, फिक्स्ड सेंटर है, वेरिएबल सेंटर है, क्या है नहीं है, सब बताना है। तो उसके लिए पहले तो मुझे सॉल्व करना पड़ेगा ना डिफरेंशियल इक्वेशन। हाँ सर, डिफरेंशियल इक्वेशन तो मुझे क्लियरली दिख रहा है वेरिएबल सेपरेबल, ये तो डायरेक्टली लिखा हुआ है y d y upon root over one minus y square is equal to d x. दोनों साइड इंटीग्रेट करना है बस। इसको इंटीग्रेट करने के लिए क्या करें, बहुत आसान, वन माइनस वाई स्क्वायर को कुछ पी स्क्वायर मान लो, minus two y into d y की वैल्यू आ जाएगी two p d p, two two cut गया, वाई डी वाई की वैल्यू आ गई y d y is same as minus p d p. Okay, so ये अल्टीमेटली आने वाला है minus p d p divide by, ये तो पी स्क्वायर था उसका रूट ले लेंगे तो पी बन जाएगा, पी से पी कट गया, this is same as minus of d p which is same as minus p, अच्छा प्लस सी। तो अल्टीमेटली ये हो गया। तो एल एच एस का जो इंटीग्रेशन आया वो आया माइनस पी, पी के जगह क्या आएगा one minus x y square, and right hand side का डिफरेंशिएशन एक्स, दोनों साइड में से एक जगह सी लिख दो कहीं। अब वो Circle के बात कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है मुझे फाइनल कर्व निकालना पड़ेगा, दोनों साइड स्क्वायर कर देता हूँ। जैसे ही स्क्वायर करूंगा ये बन गया one minus y square, x plus c का square is x square plus two c x plus c square. So can we see ये जो Circle आया वो आया x square plus y square plus two c x plus c square minus one is equal to zero. Yes sir. So इसका जो सेंटर आ रहा है, सेंटर कितना आ रहा है, minus g comma minus f, तो माइनस सी कॉमा जीरो। इसका जो रेडियस आ रहा है, रेडियस कितना आ रहा है, root under g square plus f square minus c square, तो रेडियस तो वन आ गया। This means radius अपना फिक्स रहेगा वन, सेंटर वेरिएबल रहेगा minus c comma zero. Fix radius, fix radius दो ऑप्शन में है, variable centre, variable centre, along the x axis, along the y axis नहीं, वाई एक्सिस के अलोंग नहीं, वाई का कोऑर्डिनेट तो हमेशा जीरो रहेगा, मतलब अलोंग एक्स एक्सिस, तो अलोंग एक्स एक्सिस सेंटर जो है माइनस सी कॉमा जीरो है, तो अलोंग एक्स एक्सिस वो पॉइंट ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है। अगला question vectors and three D geometry का है। तो ए बी सी तीन यूनिट वेक्टर गिवन है, such that A plus B plus C zero है। इसका मतलब पक्का क्या बना रहा होगा, एक ट्रायंगल, ये ए होगा, ये बी होगा, ये सी होगा। Then which of the following is true, A cross B, B cross C, C cross A के बारे में। तो क्या करता हूँ, जो भी रिलेशन गिवन है A plus B plus C is equal to zero, since unit vector है तो यहाँ डायरेक्टली दिख रहा है A cross B ऊपर की तरफ आएगा, बी क्रॉस सी भी ऊपर की तरफ आएगा, है ना। तो यहाँ से मैं दिखा देता हूँ, देखो डायरेक्टली मैं क्रॉस ले लेता हूँ, A cross B plus B cross B plus C cross B is equal to zero vector. So B cross B तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से you can see A cross B plus C cross B कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। सो कहना इसे ए क्रॉस बी की वैल्यू आने वाली है minus of C cross B and minus of C cross B is same as B cross C. अच्छा, तो ए क्रॉस बी की वैल्यू आ गई बी क्रॉस सी के बराबर। अभी मैं क्रॉस लेता हूँ इसका बी के साथ, बी के साथ ही लिया, सी के साथ ले रहा हूँ, तो यह आ जाएगा A cross C plus B cross C plus C cross C is equal to zero. C cross C zero हो गया, तो बी क्रॉस सी की वैल्यू आ जाएगी सी क्रॉस ए के बराबर। This, this means A cross B is same as B cross C and B cross C is same as C cross A. A cross B is same as B cross C, B cross C is same as A cross B is same as B cross C, C cross A, तीनों इक्वल है, नॉट इक्वल टू जीरो। यहाँ पे इन्होंने तीनों इक्वल बोला, equal to zero, equal to zero तो नहीं हो सकता है, क्यों? क्योंकि पैरेलल वेक्टर नहीं है ना, नॉन जीरो वेक्टर है एंड दोनों के दोनों पैरेलल भी नहीं है, हेंस इक्वल टू जीरो नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर बी राइट है। नेक्स्ट, ये भी बढ़िया, A B C D be a quadrilateral with area 18 with side A B parallel to the side C D and A B is equal to two C D, मतलब दो साइड बनाने का है। Let A D be perpendicular, मतलब एक साइड परपेंडिकुलर भी है एंड एक डबल है। ए बी सी डी, ये सीन चल रहा है, ठीक है। और उन्होंने बोला if a circle is drawn inside the quadrilateral A B C D touching all the sides then its, its radius is, ठीक है, कोई तो सर्कल है ऐसा, एग्जैक्ट डायग्राम नहीं है, बस फील ले लेने का है तुम्हें। अब यहाँ से देखो एक बात तो क्लियर है, ये सारे के सारे साइड्स टेंजेंट हैं। अब मैं अगर इन सारे पॉइंट को मार्क कर दूं पी क्यू आर एस, तो एक बात तो क्लियर है, देखो अगर एक सर्कल है एंड दो पैरेलल लाइंस है एंड वो दोनों के दोनों उस पर टेंजेंट है, तो पक्का इनका जो ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को ज्वाइन करेंगे तो ये डायमीटर होगा।
इसका मतलब ये चीज़ तो क्लियर है कि this line is going to be the diameter. इसका मतलब सेंटर यहाँ कहीं बीच में है। अच्छा, इफ सेंटर यहाँ कहीं बीच में है तो सेंटर से वी नो कि परपेंडिकुलर यहाँ पे टेंजेंट आएगा। अच्छा, दिस मीन्स ये रेडियस है, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है। अच्छा, if this is radius and ये 90 डिग्री चल रहा है, यहाँ भी 90 डिग्री है, तो ये भी रेडियस ही होगा, तो ये भी रेडियस ही होना पड़ेगा। ये वाला भी रेडियस होगा एंड ये वाला भी रेडियस होगा। ओके, दिस मीन्स ये पूरा लेंथ कितना होगा, 2 टाइम्स रेडियस। नेक्स्ट, अगर ये पूरा लेंथ x था तो ये पूरा लेंथ भी x था। नाइस, तो ये लेंथ कितना हो जाएगा, x माइनस रेडियस, और ये लेंथ भी कितना हो जाएगा, x माइनस रेडियस। तो ये पूरा लेंथ कितना होगा, टू एक्स, क्योंकि डबल था, तो ये लेंथ भी x रहा होगा इसका मतलब। अच्छा, ये लेंथ रहा होगा टू आर। ओके, एक और चीज क्या गिवन है, कुछ तो गिवन होना चाहिए। हाँ गिवन है, गिवन गिवन है। Area of quadrilateral is 18। Area of this quadrilateral, अगर मैं एरिया ऑफ दिस क्वाड्रिलेटरल निकालूं तो पहले मैं क्या करूंगा, इस रेक्टेंगल का एरिया निकाल लेता हूं। रेक्टेंगल का एरिया विल बी व्हाट, रेक्टेंगल का area will be x into two R plus ये ट्राइंगल का area half into base, base is x and height is two R, three R x is eighteen. इसका मतलब आर इंटू एक्स इज 6। एक रिलेशन आ गया आर एंड एक्स में। अब मुझे एक्स पता चल जाएगा तो आर पता चल जाएगा। एक्स निकालने के लिए मैंने थोड़ा सा दिमाग लगाया। Is this a right angle triangle and क्या ये टेंजेंट फ्रॉम एक्सटर्नल पॉइंट है, तो ये भी सेम होगा x minus r. And if this is x and this is x minus r, तो ये टोटल कितना आ गया, total two x minus r. इसका मतलब ये भी टू एक्स माइनस आर होने वाला है। तो इससे मुझे पता चला, पाइथागोरस थ्योरम लगा दूं अगर मैं ट्रायंगल में, तो टू आर का होल स्क्वायर प्लस एक्स का whole square is equal to, इनका सम कितना आएगा, three x minus two R का होल स्क्वायर। बस यहाँ से आर और एक्स में एक और रिलेशन आ गया एंड हमारा आंसर आ गया। Four r square plus x square is equal to nine x square plus four r square minus तीन दोना छः दोना बारह, twelve x r. Four r square four r square cut गया, eight x square is equal to twelve x r. X r की वैल्यू छः है तो twelve into six seventy two, eight x square seventy two है तो एक्स स्क्वायर नाइन है, इसका मतलब एक्स पक्का थ्री है। अगर एक्स थ्री है तो आर टू है।
ठीक है, थोड़ा सा ज्योमेट्री लगाना था। एंड ये JEE Advanced का क्वेश्चन है, क्या बोलूँ यार ये, ये तो मतलब ऐसा था कि मतलब टेंथ बोर्ड से पास किए हुए बच्चे भी सॉल्व कर सकते थे अगर थोड़ा बहुत दिमाग लगाएंगे तो। ठीक है, अगला सवाल, ये क्वेश्चन देखने में बहुत ही खतरनाक है, ऐसा क्वेश्चन JEE मेंस में आया ही होगा आई होप, और नहीं आया तो आ जाएगा कभी ना कभी। बोला एक फंक्शन डिफाइन किया f x is equal to x upon one plus x की पावर एन की power one by n, n की value greater than equal to two. Then बोला है g x is equal to f of f of f of f of n times x, then g x का इंटीग्रेशन एक्स की पावर एन माइनस टू के साथ। तो पहले मतलब जी एक्स निकाल के देखना पड़ेगा मुझे। F of f of x कितना आएगा एक बार देख लेते हैं। एक्स के जगह पे मैं पूरा फंक्शन रखूंगा, x upon one plus x की पावर एन की power one by n divide by one plus x की पावर एन मतलब इस पूरा फंक्शन की पावर एन, तो पूरा फंक्शन की पावर एन मतलब एक्स की power n plus one upon x की power n, overall one upon n. तो ये आने वाला है एक्स, एंड यहाँ जो एलसीएम आएगा और नीचे जो एलसीएम है सेम ही है, upon one plus two x की पावर एन की overall power one by n. अच्छा, then f of f of f x निकाल के देख लेते हैं। फिर एक्स के जगह पूरा फंक्शन रखना पड़ेगा, x upon one plus x की पावर एन की power one by n, one plus two into x की पावर एन मतलब पूरा फंक्शन की पावर एन, एक्स की power n upon one plus x की power n, overall power one by n. So ये आने वाला है x upon one plus three into x की पावर एन की पावर वन बाय एन। यहाँ से पैटर्न क्लियर है, एफ एक्स में वन था, एफ ऑफ एफ एक्स में टू है, f of f of x में तीन है, तीन बार फंक्शन लिखा। अगर एफ एन टाइम्स आएगा तो जी एक्स एक्चुअल में कितना आ जाएगा, x upon one plus n into x की power n overall power one by n. अब इंटीग्रेशन निकलना है, एक्स की power n minus two, x की power n minus two into g x, x की power n minus two into x, x की power n minus one into d x upon one plus x की पावर एन इंटू एन की पावर वन बाई एन। ठीक है।